को प्रणाम। आज हम उदय क्लास में आ की मात्रा के शब्दों को पढ़ेंगे। पिछली बार हमने दो अक्षर से बनने वाले आ की मात्रा के शब्द पढ़े थे। इस बार हम तीन व चार अक्षर के बनने वाले शब्दों को पढ़ेंगे। जैसे इसमें लिखा हुआ है त, ब, ला। ल में आ की मात्रा लग रही है तो क्या बनाइए ला। तो त, ब, ला, तबला। ऐसे ही स में आ की मात्रा लग रही है सा ह स साहस। क्या पढ़ेंगे इसको? साहस। अब हम सब खाते हैं, क्या खाते हैं पराठा पूड़ी के साथ? अचार। तो ये क्या लिखा हुआ है? अचार। तो पढ़ेंगे इसको अ, च में आ की मात्रा लग रही है, चा, र, अचार। क्या पढ़ेंगे? अचार। अब ये क्या है? ग में आ की मात्रा लग रही है, गा, गर, गागर। क्या पढ़ेंगे? गागर। हम कौन से देश में रहते हैं? भारत देश में रहते हैं। तो अब इसको पढ़ेंगे हम। भ में किसकी मात्रा लग रही है? आ की। तो क्या पढ़ेंगे? भारत, भारत। क्या पढ़ेंगे? भारत। अब हम सब बड़े शौक से खाते हैं, खीर भी बनाते हैं, उसको में क्या डालते हैं हम? चावल। क्या डालते हैं? चावल। तो इसको पढ़ेंगे हम चावल, चावल। क्या पढ़ेंगे? चावल। अब अगला पढ़ेंगे हम। पेड़ पौधे किसमें लगाते हैं हम? छोटे छोटे पौधे लगाते हैं, उसको क्या बोलते हैं? गमला। तो यहाँ पे हम पढ़ेंगे ग, म, ल में आ की मात्रा लग रही है तो ला। इसको पढ़िए ग, म, ला, गमला। अब सावन क्या है? सावन। सा में मात्रा लग रही है, सा, व, न, सावन। क्या पढ़ेंगे? सावन। अब क, म, ल में आ की मात्रा लग रही है, ला, कमला। क्या हुआ? कमला। हम सब सब्जियां खाते हैं सर्दी के मौसम में। खाए की सब्जी ज़्यादा पसंद करते हैं? पालक की। किसकी सब्जी पसंद करते हैं? पालक। तो प में आ की मात्रा लग गई तो क्या बना? पालक, पालक। आसमान में, आसमान को हम क्या बोलते हैं? आकाश। क्या बोलते हैं? आकाश। अब देखिए इसमें अ में भी आ की मात्रा लग रही है और क में भी आ की मात्रा लग रही है, तो आराम से हमें पढ़ना आता ही है। आ का शु, क्या पढ़ेंगे इसको? आकाश। जिसमें मात्रा लगेगी उसका उच्चारण वैसे ही करेंगे तो पढ़ने में आसानी रहती है। अभी क्या है, स में आ की मात्रा लग रही है तो क्या पढ़ेंगे इसको हम? सा ग, र, सागर। क्या पढ़ेंगे इसको? सागर। अब हम किसकी पूजा करते हैं रोज? भगवान की। अभी चार अक्षर के शब्द हैं, इसको पढ़ेंगे हम। इसमें भी देखिए व में आ की मात्रा लग रही है तो वा, आ की आवाज़ का उच्चारण करेंगे जिसमें भी हमारी मात्रा लगती है उसमें। तो भ, ग, वा, न, भगवान। क्या पढ़ेंगे? भगवान। सबकी मम्मी अच्छी अच्छी क्या चीज़ें बनाती हैं, उसको क्या बोलते हैं हम? पकवान। क्या बोलते हैं? पकवान। तो इसमें भी वा में आ की मात्रा लग रही है तो वा, प, क, वा, न, पकवान। क्या पढ़ेंगे? पकवान। अब इसको पढ़िए। त, ल, इसमें भी वा में आ की मात्रा लग रही है तो वा, र, तलवार। क्या पढ़ेंगे इसको हम? तलवार। अब बरसात होती है, बारिश होती है तो इसको कैसे लिखते हैं हम? स में आ की मात्रा लग रही है इसमें। ब, र, सा, त। पढ़िए इसको, बरसात। क्या पढ़ेंगे? बरसात। अब भगवान सबको क्या देते हैं? वरदान। तो हम इसको पढ़ेंगे। व, र, द में आ की मात्रा लग रही है, दा, न, वरदान। क्या पढ़ेंगे? वरदान। अब इसमें भी वा में आ की मात्रा लग रही है तो वा, स, ल, वा, र, सलवार। क्या पढ़ेंगे? सलवार। अब हम रोज इन सब चीज़ों को पढ़ने के लिए कहाँ जाते हैं? पाठशाला, विद्यालय। विद्यालय को क्या बोलते हैं हम? पाठशाला। अब देखिए इसमें ये चार अक्षर के शब्द हैं, इनमें तीन जगह आ की मात्रा लग रही है, प में, श में और ल में। तो प में आ की मात्रा लगी तो क्या बना ये? पा। साथ में कौन सा अक्षर है? ठ। तो क्या पढ़ेंगे इसको? पाठ। श में आ की मात्रा लग रही है शा, और ल में आ की मात्रा लग रही है ला। तो कैसे पढ़ेंगे इसको हम? पाठशाला, पाठशाला। क्या पढ़ेंगे? पाठशाला। अब इसको क्या बोलते हैं हम? डाक खाना। डाक खाना यानी पोस्ट ऑफिस। डाक खाना मीन्स पोस्ट ऑफिस होता है। तो इसमें भी तीन में लग रही मात्रा, आ की मात्रा, ड में आ की मात्रा, ख में आ की मात्रा और न में आ की मात्रा। तो इसको पढ़िए, डा क खा ना, डाक खाना। क्या पढ़ेंगे इसको? डाक खाना। अब हम बीमार होते हैं तो हम दवाई लेने कहाँ जाते हैं? अस्पताल में। उसको हम क्या बोलते हैं? दवा खाना। तो देखिए, द, व में आ की मात्रा वा, ख में आ की मात्रा खा, ना में आ की मात्रा ना। तो पढ़िए, दवा खाना, दवा खाना, दवा खाना। अब जहाँ पर हम हवन वगैरह करते हैं बहुत सारी जगहों पर, तो क्या होते हैं वहाँ पर? हवन को क्या बोलते हैं? यज्ञ। तो जहाँ पर यज्ञ होते हैं उसको क्या बोलते हैं हम? यज्ञशाला। तो इसको पढ़िए, श में आ की मात्रा लग रही है, ल में आ की मात्रा लग रही है, है ना? तो यज्ञशाला, यज्ञशाला। क्या पढ़िए? यज्ञशाला। अब वरमाला, म में आ की मात्रा लग रही है, ल में आ की मात्रा लग रही है। तो पढ़िए इसको, व र मा ला, वरमाला। हम टीवी में आजकल मोबाइल में भी देखते हैं, न्यूज़ देखते हैं। न्यूज़ को हम क्या बोलते हैं? समाचार। क्या बोलते हैं? समाचार। तो स, म में आ की मात्रा, च में आ की मात्रा। तो पढ़िए इसको, स मा चा र, समाचार। क्या पढ़ेंगे इसको? समाचार। इस तरीके से हम सारी आ की मात्रा के शब्दों को पढ़ सकते हैं, उसका उच्चारण करेंगे और उसी तरीके से हम जहाँ पर भी आ की मात्रा लग रही है उसकी आ की आवाज़ निकाल कर शब्दों को पढ़ेंगे तो हमें आ की मात्रा का अच्छे से ज्ञान हो जाएगा और हम इसको बोलकर लिखने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।